हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको मार्केट जैसी टिक्की छोले चाट घर पर बनाने का तरीका बताऊंगा। इस तरह से आप टिक्की बनाएंगे, एकदम बाहर से क्रिस्पी बनेगी और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। इसके साथ में जो दोनों चटनियाँ बनाई जाती है, saunth chutney और मिंट चटनी, वो बनाने का तरीका बताने वाला हूँ। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे चने चाहिए होंगे। तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम वाइट चने लिए हैं। इनको आपने अच्छी तरह से धो लेना है और धोने के बाद आप इनको ना प्रेशर कुकर में डाल दीजिए बॉईल करने के लिए। और अगर आपके पास टाइम है तो आप इनको 6 से 8 घंटे तक भिगो सकते हैं, नहीं है तो इस तरह से आप इनको कुकर में बॉईल कर सकते हैं। देखिए इसमें मैंने पानी ऐड कर दिया है। अब पानी कितना डालना है, अगर आपने एक कप चने लिए होंगे तो 4 कप आपने इसमें पानी के ऐड करने हैं। साथ में एक छोटा चम्मच आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए और एक मैंने इसमें टी बैग ऐड किया है इनको काला करने के लिए। और थोड़े से आप इसमें ना अनार के छिलके ऐड कर दीजिए, बड़ा सा छिलका डालना है, इससे आपके जो चने ना एकदम डार्क हो जाएंगे जब आप इनको बॉईल करेंगे। तो इनको ना 25 से 30 मिनट तक बॉयल होने दीजिए एक विसल आने के बाद। और देखिए 6 मैंने यहाँ पे कच्चे आलू लिए हैं, इनको आपने पील कर लेना है। इसके हम टिक्की बनाएंगे। तो अगर आपके पास बॉयल आलू हैं तो आप इनकी टिक्की जल्दी बना सकते हैं, नहीं है तो इस तरह से कटिंग कर लीजिए। और कटिंग करने के बाद आपने आलू को अच्छी तरह से धो लेना है। आलू को कटिंग करने के बाद आप इनको बॉईल करेंगे, बहुत ही जल्दी ये उबल जाते हैं। एक पैन में आपने पानी को बॉईल कर लेना है, उबलते हुए पानी में आलू को डाल दीजिए। साथ में थोड़ा सा आपने इसमें नमक ऐड कर देना है। और इसके बाद आपने गैस की फ्लेम हाई करनी है जब तक बॉयल नहीं आता है। जब बॉयल आ जाएगा ना, उसका 10 से 12 मिनट तक आपने इनको मीडियम फ्लेम में पका लेना है। देखिए 10 से 12 मिनट में आलू जो है यहाँ पे पक चुके हैं। और इस तरह से एक आलू चेक भी कर लीजिए, इसको तोड़ के देख लीजिए। तो इस तरह से आप आलू को जल्दी बॉईल कर सकते हैं। इसके बाद आपने आलू को छान लेना है। छानने के बाद आलू को ना ठंडा होने दीजिए थोड़ा सा। जैसे आलू थोड़े से ठंडे हो जाएंगे, इसके बाद आपने इनको ना मैश करना है। देखिए मैशर हो तो मैशर से मैश कर लीजिए, या फिर आपके पास मैशर ना हो तो आपने स्टील का कोई भी गिलास लेना है और उससे भी आप इनको मैश कर सकते हैं। तो देखिए आलू को मैंने अच्छी तरह से मैश कर लिया है। इसके बाद आपने आलू को ना ठंडा होने देना है। जैसे आलू ठंडे हो जाएंगे, इसके बाद आपने इसमें नमक ऐड करना है। तो आधा चम्मच आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए। और तीखा करने के लिए आपने इसमें थोड़ी सी कूटी हुई काली मिर्च ऐड करनी है। थोड़ी सी काली मिर्च लीजिए, उसको ड्राई रोस्ट करके कूट के डाल सकते हैं। तो ये देखिए काली मिर्च भी ऐड कर दी है। और इसमें थोड़ा सा आपने ना ऑयल ऐड करना है, तो एक चम्मच ऑयल का ऐड कर दीजिए। इससे क्या होता है, टिक्की ना जब ऑयल में फ्राई करते हैं वो फटती नहीं है और अच्छा क्रंच भी आता है। अब आपने आलू को अच्छी तरह से ना मिक्स कर लेना है। नमक और मिर्च को मिक्स कर लीजिए आलू के साथ में। अब क्रिस्पी करने के लिए आप इसमें क्या ऐड कर सकते हैं, तो यहाँ पे मैं थोड़ी सी ना सूजी ऐड कर रहा हूँ। बारीक वाली सूजी का मैंने यूज़ किया है, तो 1.5 चम्मच देखिए सूजी ऐड करेंगे। इसके साथ में आपने कॉर्नफ्लावर डालना है। कॉर्नफ्लावर से एक अच्छा क्रंच आता है और अच्छी बाइंडिंग भी आ जाती है। तो 3 बड़े चम्मच मैंने इसमें कॉर्नफ्लावर के ऐड कर दिए हैं। अच्छी तरह से ना कॉर्नफ्लावर और सूजी को भी मिक्स कर लेना है। ज़्यादा आपने इसको गूंदना नहीं है, बस आपने इसको अच्छे से मिक्स करना है। ये देखिए इस तरह से। और मिक्स करने के बाद आप ना इसके साथ साथ में टिक्कियाँ बना सकते हैं। अगर आप इसको ज़्यादा मैश करेंगे तो क्या होगा, आपको और बाइंडिंग डालनी पड़ेगी, आपका जो मिक्सचर है और गिल्ला होता जाएगा।
कि देखिए इस तरह से आपने एक बड़ा सा बॉल बना लेना है और इसके बाद ना हाथों को गीला करना है जब आप इसकी टिक्की बनाएंगे, ताकि मिक्सचर हाथों से चिपके ना। और इस तरह से टिक्की को देखिए चपटा कर दीजिए। तो इसी तरह से आपने सारी की सारी टिक्कियाँ बना के तैयार कर लेनी है और थोड़ी सी छोटे और पतले साइज़ की टिक्कियाँ बनानी है ताकि अंदर तक अच्छी तरह से पक जाए और अच्छा इनमें क्रंच भी आए। जब आप इनको फ्राई करेंगे, ऑयल का टेम्परेचर आपने ना मीडियम टू लो रखना है, ज़्यादा तेज़ गैस में इनको फ्राई करने के लिए नहीं डालना है। जितना आराम से टिक्की को फ्राई करेंगे ना उतना ही बढ़िया उसमें क्रंच आएगा और उतनी ही वो टेस्टी लगेगी खाने में। तो ये देखिए चार टिक्कियाँ मैंने ऑयल में डाल दी हैं फ्राई करने के लिए और थोड़ी देर में आपने इनको पलटी भी करते रहना है। तो ये देखिए इस तरह से जब थोड़ा सा कलर इनका चेंज हो जाएगा ना, उसके बाद इनको पलटी कर दीजिए ताकि दूसरी साइड से भी टिक्की जो है अच्छी तरह से पक जाए। तो तब तक आपने इनको पकाना है जब तक इनके बाहर से एक अच्छा कलर ना आ जाए। आप टिक्की को ना और ज़्यादा क्रंची करना चाहते हैं तो इनको हल्का सा ना ऊपर से प्रेस करके भी डाल सकते हैं और उससे क्या होता है इसके अंदर तक ना ऑयल चला जाता है। इस तरह से टिक्कियाँ फ्राई करेंगे, अंदर बिल्कुल भी ऑयल नहीं जाएगा। तो क्या देखिए बहुत ही बढ़िया कलर आ चुका है। इसके बाद आपने इन टिक्कियों को निकाल लेना है। जो बची हुई टिक्कियाँ इसी तरह से आपने इनको भी ना फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने सारी की सारी टिक्कियाँ फ्राई कर ली हैं और इनको आप स्टोर करना चाहें स्टोर करके भी रख सकते हैं। लगभग दो दिन तक ये ख़राब भी नहीं होती हैं। अब यहाँ पे चटनी बना लेते हैं। तो 100 ग्राम इमली और 100 ग्राम मैंने गुड़ लिया है। इमली को मैंने गर्म पानी में भिगो के रख दिया था ताकि इसका जो पल्प है अच्छी तरह से निकल जाए। फिर आपने इमली को छान लेना है। इसके जो सीड होते हैं ना उनको आपने अलग कर देना है और जो गुड़ है उसको भी आपने काट के ना इमली में के पानी में ही डाल देना है। इस चटनी को आप सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट में घर पे बना सकते हैं, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है बनाने में। आधा चम्मच आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए, आधा चम्मच आपने इसमें कश्मीरी मिर्च पाउडर ऐड करना है। साथ में इसमें थोड़ा सा ना बारीक कटा अदरक ऐड कर रहा हूँ, आप अदरक या सौंठ पाउडर भी डाल सकते हैं। आधा चम्मच मैंने कूटी काली मिर्च ऐड की है। अच्छी तरह से ना इमली गुड़ को ना मिक्स कर लीजिए और इस चटनी को आपने ना पकने देना है। गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है जब तक गुड़ अच्छी तरह से मेल्ट ना हो जाए। जब तेज़ गैस में नहीं पकाना है, तेज़ गैस में पकाएंगे एकदम से थिकनेस आ जाएगी। और लास्ट में थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर डालना है, थोड़ा सा काला नमक ऐड कर दीजिए और इनको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। तो ये देखिए चटनी थिक हो चुकी है। पाँच मिनट ही मैंने इसको पकाया है और इतनी देर में बनके तैयार हो जाती है। आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। लास्ट में थोड़े से आप इसमें मगज़ ऐड कर दीजिए। अगर आपने इस चटनी को स्टोर करना हो किसी भी कांच के जार में आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया इसमें कलर आया और कितनी ज़बरदस्त हमारी चटनी बनके तैयार हुई है। अब इसके बाद ना चने बनाएंगे। अब मैंने यहाँ पे चनों को ना भिगो के बॉयल नहीं किया। अगर भिगोए होते हैं तो पंद्रह मिनट में चने उबल जाते हैं, बट बिना भिगोए चने बॉयल करेंगे पूरे तीस मिनट लगेंगे। देखिए जो अनार के मैंने इसमें छिलके ऐड किए थे ना, उनसे कितना ज़बरदस्त इनमें कलर आया है। और इसके बाद इन छिलकों को निकाल लीजिए। टी बैग हमने एक ही यूज़ किया था, उससे इतना ज़्यादा कलर नहीं आना था। तो मुझे एक कमेंट आया था, उसमें ही मुझे किसी सब्सक्राइबर ने बताया था कि आप अनार के छिलकों का यूज़ करके देखिए, बहुत ही बढ़िया कलर आता है। तो आप भी ट्राई कर सकते हैं कि देखिए इसके जो पानी है चनों का, इस पानी को आपने अलग कर देना है। और ये जो चने हैं इनको आपने कढ़ाई में डाल देना है। अब हम इन चनों को बनाने के लिए ना तो प्याज टमाटर का यूज़ करेंगे ना ही लहसुन का यूज़ करेंगे, ठीक है।
ये देखिए, आधे चने मैंने कढ़ाई में डाल दिए हैं। इसमें एक छोटा चम्मच नमक का ऐड कर देते हैं। साथ में आपने आधा चम्मच इसमें लाल मिर्च पाउडर ऐड करना है इनको तीखा करने के लिए। एक छोटा चम्मच आपने इसमें धनिया पाउडर ऐड करना है। आधा चम्मच आप इसमें भुना और जीरा पाउडर ऐड कीजिए, थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड करनी है रोस्ट की हुई, और साथ में आपने इसमें थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर ऐड करना है। आधा चम्मच आप इसमें ना ड्राई जिंजर पाउडर ऐड कीजिए, सौंठ पाउडर। और इसके बाद आपने एक पैन लेना है, उसमें ऑयल ऐड करेंगे थोड़ा सा, कम ऑयल से भी आप इनको बना सकते हैं। पैन में आप ना एक छोटा चम्मच साबुत जीरा ऐड कीजिए, थोड़ी सी आपने इसमें हींग ऐड करनी है, काफ़ी अच्छा फ्लेवर आएगा हींग से। और जीरे को आपने थोड़ा सा यहाँ पे चटकने दीजिए। गरम गरम ऑयल को आपने ना इन चनों के ऊपर डाल देना है और मसालों के साथ इनको ना मिक्स कर लेना है। अब इसके बाद आपने गैस की फ्लेम चालू कर देनी है और चनों को आपने थोड़ी देर यहाँ पे पका लेना है। थोड़ी देर आप इनको पकाएंगे, चने अच्छी तरह से मैश हो जाएंगे और इसमें से थोड़े से चने आपने ना मैश कर लेने हैं। इससे क्या होगा, एक अच्छी ग्रेवी में थिकनेस आ जाएगी। और टिक्की चाट बना रहे हैं, इसमें थोड़े से चने ना मैश करना ज़रूरी होते हैं, तभी उसमें एक अच्छा टेस्ट आता है। तो देखिए चने अच्छी तरह से यहाँ पे मैंने मिक्स कर लिए, थोड़े से भून भी लिए हैं। जो पानी रखा था निकाल के चनों का, वो आपने इसमें ऐड कर देना है और पानी को भी अच्छी तरह से ना मिक्स कर लीजिए। तो ये टिक्की चाट वाले जो चने हैं वो तैयार हो चुके हैं। आप चनों में थोड़ा खट्टा टेस्ट लाने के लिए आमचूर पाउडर या फिर इमली का पानी डाल सकते हैं, बट हम यहाँ पे saunth chutney का यूज़ करेंगे तो पानी डालने की ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। अब सर्व कैसे करना है, देखिए थोड़े से प्लेट में चने डालिए, ऊपर से आपने जो टिक्की बना के रखी होगी वो डाल देनी है, देखिए इस तरह से। और इसके साथ में थोड़े से चने आपने ना ऊपर से और ऐड करने हैं। फिर आपने इसके ऊपर saunth chutney डालनी है। saunth chutney का यूज़ थोड़ा सा ज़्यादा कीजिएगा जब आप इनको सर्व करेंगे। और थोड़ी सी मिंट चटनी, थोड़ा सा दही डालना है आपने और इसके बाद ना इनको गर्मा गर्म सर्व कर दीजिए। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.